Hello and welcome everyone, hope you all are doing great. इस वीडियो पे आप देखेंगे ये बहुत ही खूबसूरत एक गाउन के ऊपर डिज़ाइन। तो मैं यहाँ पर अनस्टिच ड्रेस के ऊपर कर रही हूँ, बट आप रेडी ड्रेस के ऊपर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले ड्रेस के नीचे आप कोई भी कार्डबोर्ड रख सकते हैं। आप ऑनलाइन के जो शॉपिंग के जो बॉक्सेस होती है उसकी कट करके भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप आर्ट पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा पतले टाइप का कपड़ा यूज़ करते हैं ना तो फ्रेम का यूज़ ज़रूर करें, नहीं तो कलर बैक साइड पर ज़्यादा आ जाएगी, आपके कपड़ों के ऊपर ज़्यादा बचेगी नहीं। तो सेंटर, अ, सेंटर पे मैं थोड़ी स्पेस रख के दोनों साइड पे इक्वल करके मैं मार्क करना है। मैं यहाँ दोनों साइड पे सेम स्पेस रख के ही मार्क कर रही हूँ, आप भी, आप भी ऐसा करें। और सेंटर पे मैं यहाँ पर, अ, बटन तो मैं नहीं लगाऊंगी, बट कुछ और करूँगी, आपको दिखाऊंगी। और ब्रश के लिए मैं यहाँ पर आठ नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ, बट अगर आप इससे थोड़ी सी छोटी सी फ्लावर बनाना चाहते हैं ना तो आप, अ, चार नंबर की राउंड ब्रश भी आप यूज़ कर सकते हैं। दो नंबर ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत पतली पतली टाइप की होगी। तो पहले, अ, फ्लावर आपको जहाँ पर बनानी है उसकी सेंटर पे एक थोड़ी सी पॉइंट कर लीजिए, उसके बाद आप फ्लावर बनाइए तो बहुत ज़्यादा आसान से हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं राउंड ब्रश से फ्लावर बना रही हूँ, ये डेजी फ्लावर, बट आप, अ, फ्लैट ब्रश से भी बना सकते हैं या फिर आप फिल्बर्ट ब्रश से भी बना सकते हैं, बट ये बहुत ज़्यादा आसान है, सब इसको बना सकते हैं। फिल्बर्ट ब्रश और फ्लैट ब्रश में क्या होगी, थोड़ी सी टफ होगी, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा टफ। मैंने बहुत, आ, सारे वीडियोस में आपको पहले दिखा चुकी हूँ, बट इसमें बहुत आसान होती है और कोई भी इसको बना सकते हैं। बट अगर आप एकदम पहली पहली बार ट्राई कर रहे हैं ना तो आप, मैं बोलूँगी आपको एक बार, एक दो बार आप ड्राइंग पेपर के ऊपर ट्राई कर लीजिए, या फिर कोई भी पुराने ड्रेस के ऊपर, कोई भी पुराने कपड़ों के ऊपर ट्राई करके उसके बाद ही अच्छे ड्रेस के ऊपर, आ, कलर करें। तो ये देखिए दोनों साइड पे हमें सेम जगह पर फ्लावर बनानी है। थोड़ी सी, उम, I mean ऊंच नीच ऐसे हो जाने से ये अच्छा नहीं लगेगा, आ, क्योंकि एकदम ये फ्रंट पे है और नेक पे है इसलिए। और ये फ्लावर है, इसकी खूबसूरत खूबसूरती है। तो यहाँ पर, आ, हमें, आ, इस तरीके से लिप्स बनाना है और सारे कलर में यहाँ वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ। ब्लैक के ऊपर ये वाइट बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बट आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, कोई भी शेड, कोई भी ब्रांड की कलर यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर, अ, फेविक्रिल की एक्रेलिक कलर यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मार्केट में बहुत इजीली मिल जाती है, बट आप, अ, आपके स्टेशनरी, लोकल स्टेशनरी शॉप पे जो कलर इजीली आपको मिल जाती है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। और शेड भी आपके मनपसंद के कोई भी शेड यूज़ करें ड्रेस के अकॉर्डिंग, जैसे डार्क कलर के ऊपर थोड़ी सी लाइट कलर यूज़ करें और लाइट कलर के ऊपर थोड़ी सी डार्क कलर यूज़ करें, हमेशा उल्टा करें। तो यहाँ पर, अ, दोनों साइड पे भी बनानी है, यहाँ पर देख सकते हैं दोनों साइड पे इक्वल होगा, बट मैं यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस छोड़ के कर रही हूँ क्योंकि मेरी ड्रेस, अ, इसको बाद में जब स्टिचिंग करूँगी तो यहाँ पर इसलिए मैं थोड़ी सी स्पेस छोड़ के कर रही हूँ। बट आप रेडी ड्रेस के ऊपर जब करेंगे ना तो ये ऊपर की जो स्पेस है ये छोड़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
दोनों साइड पे सेम, जैसे मैंने यहाँ पर थोड़ी ब्रॉड बड़ी बड़ी डेजी फ्लावर बनाई है तो दोनों साइड पे भी सेम होगा। इसलिए हमेशा जो फ्लावर आपको बनाई आप बनाएंगे ना तो एक ही सेम ब्रश यूज़ करें ताकि सारे फ्लावर एक जैसे ही हो। अगर आप चार नंबर का भी और छः नंबर का भी यूज़ करेंगे ना तो दोनों फ्लावर अलग हो जाएगी। अब यहाँ पर ये लीव्स जो है ना या ब्रांचेस दोनों अलग कलर कर सकते हैं, दूसरे कलर कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ सारे वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ, बट आप अलग भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे लग रहा है ये ज़्यादा वाइट कलर ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है <laughs> और सबकी पसंद अलग-अलग होती है। तो यहाँ पर देखिए ये थोड़ी सी लाइट लाइट लग रही थी तो मैंने यहाँ पर और भी थोड़ी सी बस ब्रश में था तो इसलिए। और एक और अभी ये सेंटर पे आप देखेंगे, आप यहाँ पर बटन भी लगा सकते हैं। देखिए बहुत आसान सा तरीका है ना इस तरीके से बटन जैसे दिखाने के लिए। तो ये एकदम मैं एंड तक करूँगी। और अगर आपके लोकल स्टेशनरी शॉप पे ये कलर नहीं मिलती है ना तो आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे आपको मिल जाएगी। तो ये देखिए मैंने फ्रंट करके <laughs> लिख के रख दिया है, बाद में जब स्टिचिंग करूँगी तो बहुत आसान हो जाती है। तो ये देखिए दोनों साइड पे अब होगा। अभी तो मैं पेंट कर रही तो ऑब्वियसली ये पता चल ही जाएगा कि कौन सी फ्रंट है और कौन सी बैक है। तो यहाँ पर भी आप, ये ऑप्शनल है, मैं यहाँ कर रही हूँ, बट अगर आपको लगता है कि दोनों साइड पे अगर आप करेंगे तो ज़्यादा कुछ हो जाएगी तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। बट ऑनेस्टली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, आप इसको ट्राई कर सकते हैं, कुछ अलग कुछ लगेगा आपको, बट अच्छा लगेगा। यहाँ पर भी ब्रांचेस बना के यहाँ पर सेम तरीके से आपको लीव्स बनाना है। एक्चुअली ये ड्रेस मैं मेरी मम्मी के लिए <laughs> बनाई थी, मम्मी को भी बहुत पसंद आई ये ड्रेस। आप भी इस तरीके से बना के अपने आ, कोई पसंद आ, जिसको आप गिफ्ट देना चाहते हैं आप इस तरीके से बना के गिफ्ट दे सकते हैं, उनको भी बहुत पसंद आएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बना लिया है, अब इस साइड पे भी होगा सेम तरीके से। तो आ, ये कलर करने के बाद आप 24 आवर्स के लिए ड्रेस को ऐसे रख दीजिए, कुछ मत करें। उसके बाद आप बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना और कुछ नहीं करना है आपको। और उसके बाद आप 72 आवर्स के बाद अगर आपको लगता है कि वॉश करना ज़रूरत है तो आप वॉश कर सकते हैं, नहीं तो कोई मैंडेटरी नहीं है कि आपको वॉश करना ही है।
और जब भी आप वॉश करें तो हाथ से ही इसको वॉश करें, कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट या इजी के साथ या फिर शैम्पू से भी आप वॉश कर सकते हैं। और इसको हमेशा उल्टा करके ही सुखाने दीजिए, कड़े धूप में मत सुखाइए। और हमेशा प्रेस करना है तो इसके बैक साइड पे करें, आई मीन कलर के ऊपर कभी भी इसको प्रेस ना करें। तो जहाँ पर कलर अच्छे से नहीं हुआ आप बाद में भी थोड़ी थोड़ी दे सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, मुझे भी अच्छा लगेगा। और आप किस टाइप की वीडियोस देखना पसंद करते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब मैं इसको स्टिचिंग करने वाली हूँ। अब नीचे मैं बॉर्डर पे भी बनाऊँगी, इसकी बॉटम पे, वो भी मैं बना के आपको दिखा दूँगी एक बार। ये देखिए, ये एक फ्रंट स्लीट, एक लॉन्ग एक गाउन है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन पे बताना आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी। বাঙালি হলে অবশ্যই বাংলায় কমেন্ট করো। Thank you so much for watching. Have a very very good day. Take care. See you soon. Bye bye.